मश्कार आरके चनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपके सामने एक मैं जंप सूट लेकर आई हूँ जो की दो कलर में बनाया मैंने और विच केबल डिजाइन डारला मैंने जे टांग से शुरू होता है नीचे से ऐसे यह से देखां घे जिए मैंने ऐसे बनाया एक पसा मैंने बनाया है और फसंट कई कगी से बनाना मैंने चारिश फंदे डाल के बॉरडर के बोल्डिद बनाया है यह रहा बांद लंबात बनायाँ आए क्योंकि हम ने इहें फोल्ड करके बना tim ऐसे फोल्ड करना ऐसे फोल्ड होगा इसलिए बॉर्डर मैंने थोड़ा बड़ा बनाया है और उसके आगे मैंने बीच में मैंने केबल डाली है और पती बनेगी चोलो फेले हम बाढ़र बनाते हैं आपको बाढ़र बनाना सिखाती हूँ यह मैंने ऑल्राडि 40 फंदे डाले हुए है और एक स्लाई मैंने डाल ली है और दूसरी स्लाई हम डिजबावा बीजाइन डालेंगे पहले दो फंदे मैंने उल्टे फिर दो फंदे हमने सीधे फिर दो उल्टे दो सीधे फिर दो उल्टे फिर दो सीधे दो उल्टे धागा पीछे करके दो सीधे धागा आगे करके दो उल्टे धागा पीछे करके दो सीधे धागा आगे करके दो उल्टे उल्टी स्लाई में जैसे नजर आएगा वैसे बुनना सीधी स्लाई में हमने इसको उल्टाना है फिर उल्टी स्लाई में जो नजर आता है वैसे बुन लेना आई डेको दो सीधी थे यहां भी दो सीधी आएंगे दो उल्टी आएंगे आई जै देखो यह सा मना दिए लेको अल्टी स्लाई भी डाल लो कि कि सीधी स्लाई दीको पहले हमाने दो उल्टी डाले थे ना अब जो उल्टे डाले थे उसके उपर हमने अब दो सीधे डाल देने जो सीधे डाले थे उसके उपर हमने दो उल्टे डाल देने जह उलते थे हैं यहां हमने सीधे डालने, उल्टी slide डालके सीधी slide मीं हर स्साईध में हमने change करना है सीधे के उपर उलते उल्टे के उपर सीधे यह उल्टे हैं हमने सीधे डाल देने दो सीदे दो उल्टे उफ़े के उपर सीदे उपर उल्टे उल्टी जो नजर आता है वैसे बुन्क शीदी स्लाई में हमने ben change करना हर सीधी सिलाई में हमने चेंज करना जो सीधय है उपर उलते जो उल्टे है उसके उपर सीधे आप चाहीं पूर मकल सकते हो आप चौटा बाडर भी बना सकते हो पर लेकिन मैंने बड़ा बाडर बनाया है उल्टी स्लाई पूरी उल्टी पूराँ देखो ऐसा मैंने आ रहे है जै मैंने तीन इंच का मैंने बनाया है सेंटिमेटर में जाएको तो आठ वैसे तीन इंच मैंने बॉर्डर बनाया है यह देखो मैंने बॉर्डर बना लिया अब हम उपर यह वाला शुगू करेंगे यह देखो नीचे हमारे 40 फंदे थे अब उपर हमने 60 फंदे करना है साड़ फंदे कैसे करना है यह देखो पहले सिंपल दो फंदे बुन लेने फिर धागा आगे करके जाड़ी डाल देने फिर दो फंदे बुन लेने धागा आगे हमारा give look दोफंदे बुन लेने धागा आगे जाली फिर दोफंदे बुनलो धागा आगे लादी फिर दो फंदे बुन लेने धागा आगे फिर जाली फिर दो फंदे बुन लेने धागा आगे फिर जाली दो फंदों के बाद हमने जाली डालनी है धागा आगे करके ऐसे पूरे फंदे आपने 60 फंदे आपके हो जाएंगे देखो ऐसे न जाली सी बन जाएगी ऐसे पुरा करके यह देखो यह मेरे फंदे बढ़ गए अब उल्टी स्लाई है हमारी जिक आपके फंदे कम होंगे तो सैड़ों में हमने एक फंदा फिर उठा लेंगे यह आपके साथ पंदे नहीं हुए ना सैड़ों में एक फंदा उड़ाते जाएंगे और पूरे कर आप देखो यह मैंने यहाँ आपने आप आगे हमेरा डिजाइन इदर एनन आब हम न हो स्टाविक में डाला था जांड जया वाला अब हमने इदर डालना है फुर्टी तरफ आएगा तो कि हम एसे बनाना ना सिर्व सेंट्रम साइप मोरे मुरे मोरे है से में आयेका जेवा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा फंदे हमने सीधे बुनके फिर उल्टे बुनने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा फंदे हमने सीधे उल्टे बुनके अब बाकी दे फंदे हमने सारे सीधे बुन देने प्राणि का क्भाव, छुनके मनों, हमने सीधे खारे सीधे ले एंदे में दे बुनके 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 कि दोसिक प्राणिदी Бापाव भी बानों, हमने सीधे प्राणिंदे हैं अर्ण चिए NDET यए दिゴrict खो बाकी सारे मैंने सीधे बुन लिये जहां सीधे उल्टे हमने बुनने हैं आप जूरी नी जाली डालके बनाने आप सिंपल भी बना सकते हो जहां मेरे फंदे एक काम था इसलिए मैंने जहां से एक फंदा और बढ़ा लूँगी इस तरह भी मैंने एक फंदा बढ़ा लूँगी यह उठाकर तो कि मेरा एक दो फंदे मेरे कम थे अब उल्टी स्लाई है अब उल्टी स्लाई में हमने बारा फंदे जो है जो हमने केबल डालने उस वह उल्टे डालने बाकी सारे सीधे डालने सीधी तरफ से वह सीधे उल्टी तरफ से भी सीधे आप ने शान भी लगा सकते हो कोई धागा डाल सकते हो तो ऐसे आप जे डालने आप बारा फंदे हमने उल्टे डालने आप जो देखो कि एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नौन दस ग्यारा बारा जहां भी हम एक निशान सा लगा लेंगे आपके पास यह नहीं है तो आप धागा भी लगा सकते हो इससे जड़ा स्वानी हो जाती है समझने की बाट की सारे हमारे उल्टे आप्स लेंगा डाल के फिर हम वो डिजाइन डाल लेंगे आप डाल लो फिर हमने वो डिजाइन डाल लेंगे दो हमारी हो गई यह चार हो गई है चार वो डाल लो अब हमने हमारी आट्सलाइयां हो गई अब हमने जहां डिजाइन डालना है पेले हमने एक, दो, तीन, चार फंदे उतारके और पिछे वाले चार फंदे हमने बुनने हैं एक, दो, तीन, चार फिर आगे बाए बने चार एक, दो, तीन, और चार जी आपके पास ऐसी सलाई नहीं है कि आप नॉर्मल सलाई ऐसे भी बुन सकते हूं अब हमने 8 सलाई और डालके फिर हमने दूसरी तरफ से डिजाइन उल्टाना है ऐसे आपने 8 सलाई फिर डाल लो फिर दूसरी तरफ से डिजाइन उल्टाएंगे और उल्टी सलाई यासे हम बुनते हैं बारा फंदे हमारे उल्टे और बाकी फंदे सारे सीधे सीधे जाएंगे 8 सलाई डालके फिर आगे आपको दिखाएंगे आगे हमने इधर से पंदे चार गी यह थे न आप दूसरी तरफ से करेंगे तरह की तरह के दूसरी जाएंगे तीन चार फंदे बुन लिए और चार फंदे हमने उतार लेने और पीछे की तरफ कर देने पहले हमने चार फंदे उतार आगे की तरफ किये थे ना चार फंदे उतार पीछे की तरफ करके पहले हमने यह बुन लिएने एक दो तीन और चार और बापस चार फंदे हमने यह बुन लिएने एक दो तीन और चार बस यह रखना एक तरफ से आगे आएंगे दूसरे एक तरफ से पीछे जाएंगे जब यह वाले हमने करने जो आगे वाले तार ने हमने आगे रखने हैं पीछे वाले हमने पीछे रखने मैंने आठाट सलईयों के बाद इनको लटाया है आप जब आप चाहे तो छे के बाद भी लटा सकते हो मैंने आठाट के बाद लटाया कि यहाँ पूरा कर लो और आपको समझ आगी होगी कि आट शसले यह वाले के बाद हमने यह वाला करना आड शसले बाद हमने यह वाला पहले एक तरफ ज़ेतर दुजी तरफ यह से आठी लेंगे कर लो आपको एक बले फिर बता देति हूं have a गिए फिर चार हंदे रोतार पहले यह उत्यारिए यह डिव्ल एणा अअ आगे κάνने या इदर ब सानता या ईद्यार थाय ना आस पीछ गने जिया दियान बनाव स पहले हम यह बुन लेंगे चार फंदे दो तीन और चार फिर चार फंदे यह बुन लेंगे का दो थैंन और चार अब आऄ स्लाएं के बाइदे आफ्स लेंगे बाइद आएस्लें के बाइद आछिनको बाइद आप थे यह वाडा करलिए अब यह वाणा करना हमें यह से यह मारे चार फंदे पीछे आएंगे यह को एकHow इक और आगे आगे कर पीछे आएंगे बस इतना ध्यान रखना प्किया पैसे बुंते जो यह देखो मेरे दोने तरफ दोनों टांगे त्यार हो गई है यह मैंने कितने इंच की बनाई है 12 इंच 12 इंच की मैंने लंबाई रखके अब हम इन दोनों को दूसरी स्लाई में हम डाल लेंगे इस स्लाई में हम डाल लेंगे अब यहां से हमने फंदे बढ़ाने या बढ़न पट्टी के लिए ऐसे एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ आठ फंदे मैंने बढ़ाए है यह बढ़न पट्टी हम बनाएंगे मैंने नीचे स्लाईया नौ नमबर की लगाए थी उपर यह भी स्लाई मेरी नौ नमबर की ही है परतमान की मैंने उन लगाई है थोड़े डीड़े ले बुनने हमने यह बंदे यह देखो यह देखो हमा इंवाज़े ले शोर रहता बें करें क्वोर दूबर स्था यह देखो यह देखो इंवाची CT-90 सब्सचे का 2D स्लाई से पूरी कर लेंगे सीधी स्लाई आएगी पहले ये पूरे आगे आप दूसरा पास से भी हमने ऐसे ही फंदे बढ़ाने है एक दो तीन चार पान छे साथ और आठ ये पीछे वारा हिस्सा हमारा आएगा अब एक दाग हम काट देंगे गला हम ब एक दे स कर दो दे है डकार दो Przyहारा ह KNOW रोड़ हमने इंझ्या पास से एक दो प्लाई हम है झाल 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 देखो ऐसे कम्प्रीट करके आप इधर भी हमने आठ फंदे बढ़ाने है एट फंदे इधर भी हमने बढ़ाने है ऐसे आएगा जहां भी हम एट फंदे बढ़ा देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ और आठ एट फंदे हमने इधर भी बढ़ा दिये अब आप जैसे डिजाइन बना के बना रहे थी इतना ही वैसे बनाते जाओ फिर थोड़ा आगे जाके आपको मताओंगे जी हमने बिच बटन होल भी बनाने है जब बटन होल की अब तक पहुंचो हम बटन होल बनाना सी खाएंगे आपको आप जैसे अब डिजाइन डाल रहे थे वैसे आप पूरा उपड़ तक इसकी बॉड़ी बनानी शुरू करनी अब हम ने विकुल संजी बॉड़ी बननी है इस बॉड़ी बनना ने में से लाई नहीं आएगी नहीं पर इतना बना लो पिरा के आपको मैं बताती हूं यह देखो इतना मेरा बन गया है अब उपरला हिस्सा मैं बनाने जा रही हूं अज़े देखो उपरला हिस्सा बना रही हूं मैंने बटन होल बनाई यह धो तीन अब तीसरा बटन होल बनाना इसके बाद हमने इनके तीन से कर लेंगे हज़ें को जहां ने आम होल की बाजुर लगाने के लिए वो बञाना है असके बटन होल खाम ना गया देखो तीन फंदे बुनके फिर दो का एक कर देना तीन फंदे पर ले बुन ले फिर दो का एक धागा आगे जाली बन गई बटन होल बन गए अब हमने इसके फंदे हमें तीन ही से कर लेने हैं हमारे साथ आगे थे साथ पीछे थे ना साथ इस तरफ के के साथ इस तरफ के थे अब हम पंदरा पंदरा साथ एकसो बीस अब तीस तीस हम आगे करेंगे फंदे और तीस फंदे पीछे करेंगे साथ इस तो जो देखो बढ़न पट्टी के हमने 5 बढ़ाये थे ना 10 फंदे एक दो तीन चार पांच यह बढ़न पट्टी के हम छोड़के बाकी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारां बारां तेरा चोड़ां पंद्रा यह पंद्रा हमारे तीस फंदे हमारे आगे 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 अब हम यह पक्की छोड़ देंगे पर सिर्फ इसकी को बुनेंगे हमने की कटिंग नहीं डालनी सिर्फ जहां बाजू लगाने की जगा छोड़नी बस कटिंग नहीं करनी तीस तीस फंदे हमारे आगे आगे और साट फंदे हमारे पीछे आगे पेले हम आगे वाला इससा बुन लेंगे फिर पीछे वाला बुनेंगे अब हम सिर्फ इतने फंदे ही बुनेंगे इतने ही तीस फंदे हम बुनेंगे तीस फंदे बुनके तो फिर हमने जितना बनाकर आगे बाजू लगाने की जगा छोड़कर इतना अपना मौंडा बनता है इतना बनाकर फिर हम दूसरा तरफ बनेंगे और फिर गले की कटाई डालेंगे थोड़ा सा बुन ले फिर आगे गले की कटाई डालने वह आपको मैं बताती हूं फिर इतना बुन लो थोड़ा सा फिर आगे मैं बताती हूं आपको यह देखो इतना हो गया इतना हमने होर बुनना है अब हम गले की कटाई डाल लेंगे पहरे था हम बंद पट्टी के जो बनाये थे फंदे वो हमने बंद करने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ और दस यह दो हमारे होगे बटन पट्टी वाले फंदे अब हमने इतने फंदों पे हमने इसकी कल्ले की कटेंग करनी है गी जहां हमने बारा फंदे उपर रखेंगे चोभी फंदे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, तस, बीस फंदे हम रख लेंगे उपर बीस फंदे मौंडे की हम उपर रखेंगे बाकी इतने फंदे हमने कटिंग करनी है पहले कर लेंगे हम तीन, एक, दो, और तीन, पहले तीन कर लेंगे फिर दो, फिर एक-एक की हम करके पहले इतना दालो, थाओ तीन की डानी थी घ Penn Why ve का उवाली जहम दो, एक, और दो, और दो ऐसे दो-दो करके हम अगे तक ले जाएंगे यहां हमारा जे मोंडे की पूरी चुड़ाई लंबाई हो जाएगी इधर गले की हो जाएगी हमने अब डाले दो फिर करेंगे दो फिर करेंगे दो फिर करेंगे ऐसे करके दो-दो के हम आगे तक ले जाएंगे पूरा करके आपको में दिखाती हूँ जह देखू जह पूरा हमारा हो गया गल्ला भी पूरा हमारा गल्ले की शेथ भी पूरी पैगे और हमारा जह मोंड़े की भी पूरा हो गया वे देखें अब हम इधर वाला हिस्सा बुनेंगे दूसरी तरफ यह भी हम जैसे यह बनाया ना वैसे वह बना लेना और पीछे वाला जो बनाना ना पीछे वाले की हमने कटिंग निक गले की करने क्योंकि हमने काडल बनाना है तो पीछे वाला का नहीं बनाना आगे वाला जैसे यह बनाया वैसे यह बना दो फिर आपको पीछे वाला मैं बत यह उतना ही यह बना लो बनाकर फिर आगे मैं पीछे वाला बताऊंगे जब दूसरे तरफ शुरू करेंगे ना पहला फंदे हमने निकाल के दूसरे उल्टे कर लेने उल्टे थे ना अब सीधे करने फंदे पहले इस लाई में डार लेने किसी दूसरे खुनिकर डार बताँ पहले है रेकी यह कि अट्वे नी. यहां से नी शुरू करना, इधर से शुरू करना, इधर से. पंदे निकाल के न, उल्टा तरफ कर लेने, उल्टे फंदे थे न, वो सीधे कर लेने, बाक्की वैसे ही यासे हमने, इधर वाला बनाया थे, पंदे निकाल के सलाई में, उल्टे कर लेने, उल्टे फंदे थे न, सीधे कर लेने, इतना बना कर आपने दूस्टर तरफ यहां पीछे वाला हिस्सा बनाएंगे, यह देखो, पूरा हो गया, पीछे वाला हिस्सा जो था न, मैंने बुन के, एक कर दे, मैंने इसको जोड दिया, और बाक्की फंदे मैंने, सलाई में रहने दिया, और इस साइड भी हम, इसको ऐसे, जोड लिएंगे, जोड लेंगे, जोड दे, जोड़ दे, जोड दे एक इसको अब हुआएंगे, जोड़ से, जोड दे, पिछे वाले की कटिंग नहीं करने बस फंदे रख लेने वैसे हमने कॉलर बनाना है कॉलर ब्लुकुल साथ साथ आएगा फिर ये किधर से लेना ये किधर से लेना दोनों तरफ से किक फंदा लेकर ऐसे हम पूरा बंद कर देंगे फिर हम कॉलर के फंदे उठाएंगे ऐसे पूरा दोनों तरफ से किक फंदा लेकर पूरे बंद कर देंगे जोने नॉर्मल हम बंद करते ही हैं यसे पूरा बंद यह देखो आएसे हो गया यसे पूरा कर देंगे हम फिर हम फंदे उठाटे यह देखो यह पूरा बंद हो गया अब हम गले के फंदे उठाएंगे फंदे हम पट्टी के छोड़के ना इतने यहां से उठाएंगे उपर-उपर ऐसे जैसे हमारे एक दो तीन चार पांचे आप इस बीस फंदे हमारे यह हैं पीछे वाले और बीस बीस फंदे हम यहां से उठाएंगे दोनों तरफ से इतना चोड़के यह देखो हम पेखाएंगे जहां से इतना चोड़ देंगे हैं जहां से उठाएंगे जहां से इसे उठाते जाएंगे 20 इदर से 20 उदर से 20 पीछे वाले साट फंदे हमारे वह जाएंगे ऐसे पूरे अठालो जहां इतना चोड़ना है रस इतना चोड़के पूरे फंदे उठालो फिर आपको बदातें कैसे करने हैं यह देखो जब पूरे मैंने फंदे उठाके दोस लगया मैंने चडाली है आप क्या करना है इदर से इदेखो इतना छोड़ा हैं और इदर से इस इतना छोड़ा आप हम नीचे बाड़र नीचे बनाया था न वही वाला बाड़र हम बनाएंगे कि दो सीधे दो उल्टे फिर दो सीधे दो चार छे छे फंदों का हमने दोनों तरफ से बॉर्डर बनाना है बाकी बीच में मैंने सीधी सीधी सलाई चडानी है धागा आगे किया और एक जाली डाल दी इससे हमारे फंदे बढ़ेंगे बाकी हमने सिंपल बिल्कुल सीधी सीधी सलाई चडानी है छे छे हमने फंदे रखे दोनों सेड़ों में जो बाडर बनाना हमने है हर सिधी सलाई में हमने बाडर बनाना है जाली हर सिधी सलाई में एक फंदा बढ़ाना है जाली हर हर सिधी सलाई में आगे करें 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 दो सीधे फिर दो उल्टे फिर दो सीधे करें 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 जोड़ा हमने फंदा बढ़ाया वो भी सीधा ही जाएगा दो उल्टे, दो सीधे, फिर दो उल्टे अब हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, दो फंदे हमारे सीधे, फिर दो फंदे हमारे उल्टे, और फिर दागा आगे करके जाड़ी डालें, बाकी फंदे सीधे, ऐसे ऐसे जाड़ी डालते जाएंगे इसके शेफ बनती जाएगी काल लटगी कोbear कि, दोनो तरफ ऐसे ही अपने कटे जाना, जाड़ी डालते जाएगे एसे लटी बना लो फिर आगे आपको बताती है जो देखो यह मैंने पूरा बना लिया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो नो जारी डाल के मैंने नो जारी डाल के मैंने जारी डालनी बंद कर दी नो जारी डाल के मैंने फंदे बढ़ा लिये अब मैंने क्या किया जे डिजाइन जो हमने जहां डाला गाना यह उपर भी डालना है जे मैंने चार सलाइँ डाल लिया देखो दो सीधे दो उल्टे की और दो और डालूंगी दो तब पूरा हो जाएगा चार मैंने डाल लिए दो डालूंगी फिर हम इसको बंद कर देंगे वह वाला प्रसीजर जो हमने नीचे बनाया दो उल्टे कि दो सीवे कि मैंने नो जाही डालके बंद कर दिया नो जाही डालके बंद कर दिया नो जाही डालके बंद कर दिया मैंने आप चाहो तो बड़ा भी बुन सकते हैं ज्यादा बड़ा करना तो दस भी कर सकते हो बारा भी कर सकते हो आपकी चल्ण सार है मैंने इतना ही बनाया अब हम दोस्त जाल के फिर इसको बंद करतीूंहुं। बंद करके आपको मैं दिखाती हूं कैसे बनाईं lesser पूरा बनाकर आपको मैं याक बंद करना भी शिख्टि उदूँ और कृण दिखाती हूं सिंस्प्ल जैसे हम आगे भी करते हुं। दो का एक करके पूरा बंद करके आपको मैं दिखाती हूं क्यासा बनाया ऐसे पूरा बंद कर लो आपको मैं पूरा बंद करके फी दिखाती हूं यह देखो कालर पूरा बन गया जो कितना अच्छी शेप इसकी आई है आप जो हम बटन लगा देंगे करें अर्म हम यह पर पूरा बटन आ जाएंगे और यहां फहासा हमने स्टिचिंग करने कि यहां से लेकर इसको यह डबल करके स्टिचिंग करनने है कि यहां पर कि इधर से इधर को इधर ऐसे पूरा स्टिच कर दें यह मैंने बाजू बनाई यह मैंने बाजू के उपपर डिजाइन सोरा सा डाल दिया जहां लड़ाएंगे बाजू जिसकी कोई कटिंग नहीं डाली कि सींपल डिजाइन डालन के बीच में पिए बना दिया केबल मैंने टोल डिजािन तो आई लइसे हुए कीछ शसलें मैंने डारक ब्लू कि यह श्पर अब हैकि यह फिर कि यहां से भी सिर्फ देखना धिहान से यहां से स्लाइक करने लगए इस पट्टी को नीचे रखना इसको उपर रखना ऐसे स्टिचिंग का नियद ऐसे कि इस तरह कि यहां बटन आ जाएंगे इस कलर के बटन लगाएंगे हम थैंक यू लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना आपको अगली वीडियो के साथ मिलते हैं